Hello everyone, good morning, good afternoon and good evening. कैसे हैं आप सब लोग? दोस्तों मेरा नाम है Manendra Singh Gola और आप जुड़े हुए मेरे ऑफिशियल यूट्यूब चैनल से। फर्स्ट टाइम मेरे चैनल पे हैं तो चैनल को Subscribe जरूर कर लीजिए। कल का हमारा जो प्राइम डिस्कशन था वो बहुत ही ज़्यादा स्पेशल रहा, क्योंकि वहाँ पे बहुत सारी चीज़ों को टच किया गया। जो हमारा करंट सिनेरियो चल रहा है उसको लेकर के भी बातें की गई। इसके अलावा कुछ वहाँ पर टेक्निकल चीज़ों के बारे में बातें की गई, जिससे कि हमारी जो एक मिथ है, हमारा जो एक भ्रम है, वो भी जो है वहाँ से आसानी से दूर हो सके। तो यहाँ पे गुरसविंदर Dhillon Sir के माध्यम से एंड इसके अलावा माधव सर के माध्यम से एंड इसके अलावा यहाँ पे मनमोहन सर के माध्यम से बहुत सारी चीज़ों को यहाँ पर टच किया गया। उसमें से बहुत सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जो हैं मैंने निकाले हैं, जो आपके साथ शेयर करना काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट भी है। सबसे पहले हम बात करते हैं कि यहाँ पे गुरसविंदर Dhillon Sir ने कौन-कौन सी चीज़ों को हमारे सामने जो है शेयर किया है। सबसे पहले चीज़ तो उन्होंने यही बताई है कि आप और हम सब लोग एक बिल्कुल रियल कंपनी के अंदर हैं। जी हाँ, इसका सबसे जीता जागता उदाहरण उन्होंने बताया था कि हम ऑलरेडी जो है 2021 में यहाँ पर रजिस्टर हो चुके हैं। जी हाँ, 2021 में यहाँ पर रजिस्टर हो चुके हैं इंडिया के अंदर एंड ऑलरेडी इंडिया के अंदर ही नहीं बल्कि हम दुबई के अंदर भी रजिस्टर हैं, वो भी एज ए टेक्नोलॉजी बेस पे, एलएलसी बेस पे। तो यहाँ पे हम सब लोगों को किसी भी टाइप से घबराने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। अगर हम यहाँ पे रजिस्टर हैं तो आप बिल्कुल सेफ जगह हैं। किसी भी टाइप का कोई भी कंफ्यूजन हमें अपने माइंड के अंदर बिल्कुल भी नहीं रखना है, क्योंकि हम यहाँ पे बिल्कुल सही डेटा के साथ हैं, सही कंपनी के साथ हैं, सही लोगों के साथ हैं, सही यहाँ पे हमारे जो एम्प्लॉयज़ हैं, सही हमारे सीईओ हैं, बिल्कुल राइट प्लेटफॉर्म पर हैं। अगर यहाँ पे कंपनी अगर इंडिया के अंदर, दुबई के अंदर अगर ये रजिस्टर नहीं होती और यहाँ पे काम चल रहा होता तो हम एक बार को सोच सकते थे, लेकिन हम पूरी तरीके से यहाँ पर रजिस्टर हैं। इसके बाद यहाँ पे जो रीस्ट्रक्चरिंग है, इसके बारे में जब उन्होंने बताया कि जब कंपनी की रीस्ट्रक्चरिंग होती है, जी हाँ रीस्ट्रक्चरिंग होती है तो बहुत सारी चीज़ें चेंज हो जाती हैं, बहुत सारी चीज़ों को इधर से उधर जहाँ पे करना पड़ता है, जिसको लेकर के बहुत सारा टाइम एक बार में लग सकता है, क्योंकि यह कंपनी का मामला है और यह कंपनी के लिए बहुत ही ज़रूरी एक प्रोसेस भी होती है। रीस्ट्रक्चरिंग का मतलब यही होता है कि यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें शुरू से लेकर अब तक, उन्होंने बताया कि शुरू से लेकर अब तक का पूरा का पूरा जो एक मामला है वो यहाँ पर रीस्ट्रक्चर किया जा रहा है। माइग्रेशन के साथ साथ और भी यहाँ पर बहुत कुछ चल रहा है। हम सोच रहे हैं कि यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ माइग्रेशन का ही काम चल रहा है, लेकिन ऐसा नहीं है। यहाँ पे माइग्रेशन के अलावा ऐसी और भी बहुत सारे काम हैं जो एक बिजनेस को कंप्लीट करने के लिए, बिजनेस को पूरा करने के लिए यहाँ पर बैक एंड पर काम किया जा रहा है, जिससे कि जब ये हमारे सामने आएगा तो आपको पता है कि यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ माइग्रेशन का प्रोसेस ही पूरा नहीं दिखाई देगा, बल्कि इसके साथ साथ और भी हमें कुछ काम है वो भी यहाँ पर हमें पूरे दिखाई देंगे। ए सर की जो एक सोचने की थिंकिंग पावर है, जी हाँ, वो बिल्कुल अलग है। इसमें उनके साथ हमें चलना पड़ेगा। अगर हम ए सर की जो थिंकिंग प्रोसेस है, उनका जो थॉट प्रोसेस है, अगर हम उनके साथ चलते हैं, अगर हम उनके साथ कदम से कदम मिला करके चलते हैं, तो 100% हम यहाँ पर सफल होंगे ही होंगे। तो ऐ सर की जो सोचने की जो एक क्षमता है वो एक आम इंसान की तरह बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि यहाँ पर एक आम इंसान जो है उनके साथ काम नहीं कर सकता। बहुत सारे लोग हैं जो आप देख रहे हैं कि यहाँ पर कौन है कौन नहीं है, कौन आया कौन चला गया, बहुत सारे लोग हैं। लेकिन यहाँ पर एस सर जिस विज़न के साथ और जिस मिशन के साथ यहाँ पर आए हैं उस काम को यहाँ पर करना पड़ेगा, उस तरीके से ही यहाँ पर काम को करना पड़ेगा। आगे उन्होंने बताया कि जब ऑन पैसिव वापस आएगी तो बैकएंड पर हमें बहुत सारी चीज़ें यहाँ पर दिखने वाली हैं बैकएंड पर, यानी कि ज़रूरी नहीं है कि सिर्फ और सिर्फ माइग्रेशन का काम कंप्लीट हो गया तो बस यही दिखेगा, ऐसी और भी कई सारी चीज़ें हैं जो यहाँ पर हम सब लोगों को दिखने वाली हैं। शुरू से ही हमारी कंपनी का रीस्ट्रक्चरिंग हो रहा है, काफ़ी कुछ यहाँ पर बड़ा होने वाला है और जो कुछ भी आएगा वो हम सब लोगों के सामने भी आएगा और हम लोगों को शौक भी करके रखेगा। तो जो कुछ भी यहाँ पे बैकएंड के पीछे हो रहा है वो हम सब लोगों के लिए हो रहा है, हम सब लोगों की भलाई के लिए हो रहा है, हम सब लोगों के फ्यूचर के लिए, बिजनेस के लिए हो रहा है, जिससे कि हम अपना बिजनेस बहुत ही आसानी से बिल्ड कर पाएँ। यहाँ पे हमने जो एक अपनी आईडी लगाई थी एंड इसके अलावा हमने जो अपना O-Connect को परचेज़ किया था उसके बारे में भी यहाँ पे ढिल्लन सर ने जो है इस पॉइंट को टच किया था कि हमने जो दस बीस हज़ार रुपये यहाँ पे जो लगाए हैं, ये दस बीस हज़ार रुपये सिर्फ और सिर्फ एक मान के चलिए कि एक बहुत बड़ी होप है आपकी, एक बहुत बड़ी उम्मीद है आपकी, एक बहुत बड़ी आशा है आपकी। दस बीस हज़ार रुपये तो आपके पता नहीं कहाँ से कहाँ खर्च हो जाते हैं, लेकिन यहाँ पे जो आपने दस बीस हज़ार रुपये जो लगाए हैं ये आपकी फैमिली को पूरी तरीके से सुरक्षित बनाने के लिए काफ़ी हैं। ये आपकी होप को आपकी रियलिटी में बदलने के लिए काफ़ी हैं। आपकी फैमिली के लिए जो है यहाँ पे आपने जो खर्च किए हैं ये आपके भविष्य को क्रिएट कर रहे हैं। यहाँ पर एक पूरी की पूरी एक हिस्ट्री है वो यहाँ पर आप क्रिएट करने वाले हैं। ये एक जो दस बीस हज़ार रुपये जो आपने और हम सब लोगों ने यहाँ पे इस कंपनी को इस कंपनी के लिए जो दिए हैं, इस कंपनी में आने के पर्पज़ से जो हमने एक अपना भविष्य देखा है, इसलिए यहाँ पर हमारे ये बहुत बड़ा एक भविष्य क्रिएट किया जा रहा है। यहाँ पे एक हिस्ट्री क्रिएट की जा रही है, एक एक फाउंडिंग मेंबर यहाँ पर हिस्ट्री क्रिएट करने वाला है आने वाले टाइम के अंदर, क्योंकि ये एक ऐसा फ्यूचर बनने वाला है, ये एक ऐसी कंपनी यहाँ पर जो है क्रिएट होने वाली है जो कि सालों साल नहीं बल्कि तब तक रहेगी जब तक इस दुनिया के अंदर इंटरनेट रहेगा। इसके अलावा यहाँ पे एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ जो है उन्होंने बताई, वो थी माइंडसेट के बारे में। जी हाँ, एस सर का जो माइंडसेट है वो हमेशा देने वाला है, लेने वाला नहीं है। आपने देखा होगा कि बहुत सारे लोग यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ लेने के पर्पज़ से ही आते हैं, देने के पर्पज़ से कोई नहीं आता है। हमारे पास यहाँ पर रियल डेटा है, हमारे पास यहाँ पर रियल काम आएगा। आने वाले टाइम के अंदर आप देखना कि जब यहाँ पे हम सब लोग रियल पीपल होंगे, रियल डेटा होगा, रियल यहाँ पर कंपनी होगी, यहाँ पे रियल कस्टमर होंगे, रियल यहाँ पे अपने एम्प्लॉयज़ होंगे, रियल सीईओ हैं, सबको जब यहाँ पर रियल होगा तो यहाँ पे आने वाला जो काम होगा वो भी पूरी तरीके से रियल होगा। तो यहाँ पर जो हमारे सीईओ सर का जो माइंडसेट है वो पूरी तरीके से देने वाला है, लेने वाला नहीं है। अगर लेने वाला होता तो अब तक क्या से क्या हो गया होता। एस सर जो कर रहे हैं उनके लिए वह नया भी नहीं है, ऑलरेडी वह कर चुके हैं, उनको एक्सपीरियंस भी है कि उनको किस तरीके से इस इंटरनेट के ऊपर जो है काम करना है, किस तरीके से उनको यहाँ पर चीज़ों को एक साथ लेकर के आना है या नहीं आना है, वो सारी की सारी चीज़ें उन लोगों को आती हैं। तो इसलिए हम यहाँ पर कह सकते हैं कि हम एक ऐसे व्यक्ति के हाथ में हैं जो पूरी तरीके से एक्सपीरियंस होल्डर हैं। हमें एक ऐसी चीज़ मिलने वाली है जो पूरी लाइफ टाइम यहाँ पर चलने वाली है। जब कोई भी चीज़ एक आम इंसान के हाथ में पहुँच जाती है तो वह बहुत तेज़ी से वायरल यहाँ पर होने लगती है और फिर उसको कोई भी नहीं रोक पाता। और बात ये सही भी है, वायरल होने के लिए एक आम पब्लिक के बीच में उस चीज़ को जाना बेहद ज़्यादा ज़रूरी भी है। ऑन पैसिव की टेक्नोलॉजी बहुत ही जल्दी घर घर के अंदर जो है पहुंचने वाली है और इसका जो सबसे बड़ा जो मेन रीज़न होगा वो होगा इससे आने वाली इनकम, यानी कि इसके पीछे जो एक इनकम छुपी हुई है इस बिजनेस मॉडल के पीछे, वो एक सबसे बड़ा रीज़न होने वाली है। आज हम ऑन पैसिव कंपनी को छोड़कर क्यों नहीं जा रहे हैं? क्योंकि इसका विज़न सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, माइंडसेट पूरी तरीके से क्लियर है, माइंडसेट पूरी तरीके से एकदम से स्ट्रॉन्ग है और ऑन पैसिव की तरह मार्केट में कोई है भी नहीं। सो रीस्ट्रक्चरिंग के बाद पूरी तैयारी के साथ यहाँ पर कंपनी आ रही है, तो आपको ज़्यादा से ज़्यादा आपको सिर्फ और सिर्फ इंतज़ार ही करना है, पेशेंस रखना है और इसके अलावा आपको कुछ नहीं करना है। तो यहाँ पे बस आप तैयार रहिए। इसके बाद हमारे जो न्यू गेस्ट थे माधव सर, उनको भी यहाँ पर जो है इनवाइट किया गया था और उन्होंने भी कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को जो टच किया। उन्होंने बताया कि ऑन पैसिव ने हमारे लिए कुछ करने का एक यहाँ पे पर्पज दिया है। 100% ये हमारा आखिरी बिजनेस होगा। ऑन पैसिव ने हम सब लोगों को यहाँ पे जीना सिखाया है। हर एक अपॉर्चुनिटी को हमेशा एक ब्लेसिंग की तरह हमें लेना चाहिए जिससे कि हम उसे सही तरीके से कर पाएँ। ऑन पैसिव ने दुनिया के अंदर हमें एक पहचान दी है। एज सर उन सभी लीडर्स में से एक होंगे जो ह्यूमंस के लिए काम कर रहे हैं। इस इनकी तरह जो है कोई भी लीडर आज तक इस दुनिया के अंदर नहीं है। ओनेट के बारे में उन्होंने बताया कि एडवर्टाइजमेंट का जो सबसे बड़ा प्लेटफॉर्म आने वाले टाइम के अंदर ये बनने वाला है, क्योंकि एस सर हमेशा के ही एक मास्टर रहे हैं, हमेशा से ही मार्केटिंग के मास्टर रहे हैं। उन्होंने खुद सॉफ्टवेयर बनाए भी हैं और लाखों ईमेल्स एक बार में भेजे भी हैं। लाखों ईमेल्स एक एक बार में भेजे उन्होंने। हम यहाँ पे चौदह लाख जो फाउंडिंग मेंबर हैं वो एक एथिकल मार्केटर हैं, एथिकल कस्टमर भी हैं। अगर हम एक रियल पीपल हैं, रियल बिजनेस हैं, तो उन्होंने बताया कि यहाँ पे जो समस्याएं आ रही हैं, जो प्रॉब्लम आ रही हैं, वो भी यहाँ पर रियल ही होंगी। हम यहाँ पर बहुत ही बेहतरीन और सही इंटेंशन के साथ हैं। हमारी जगह बहुत ही बेहतरीन है, बहुत ही ब्यूटीफुल है। आपको ज़्यादा टेंशन लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है।
माधव सर ने एक चीज़ बहुत ही बेहतरीन बताई जो मुझे बहुत ही अच्छी लगी। बहुत सारी चीज़ें एडवर्टाइजमेंट से लोग नहीं खरीदते हैं। जी हाँ, बहुत सारी चीज़ें एडवर्टाइजमेंट से लोग नहीं खरीदते हैं। कुछ लोगों का ह्यूमन टच भी होता है, उनसे भी बहुत सारा फ़र्क पड़ता है हमारे बिजनेस के ऊपर। कहने का मतलब यह है कि जब एक माउथ पब्लिसिटी होती है तो माउथ पब्लिसिटी से, एक दूसरे की बोलचाल से, एक दूसरे की बातें करने से भी इसका एक सबसे बड़ा फ़र्क पड़ता है कि मुझे कोई प्रोडक्ट कैसा लगा तो आप उसे ज़रूर बताएंगे, आपको कैसा लगा आप तीसरे को ज़रूर बताएंगे। इससे एक बहुत बड़ा फ़र्क पड़ता है। ऑन पैसिव वाकई में एक लीगेसी यहाँ पे जो है क्रिएट कर रही है और लेगेसी का मतलब यही होता है कि यहाँ पर जब आप एक प्रॉपर्टी खरीद लेते हैं तो वह आपकी हो जाती है और प्रॉपर्टी आपकी ज़िंदगी भर रहती है। तो यहाँ पर जो ऑन पैसिव की जो एक लेगेसी क्रिएट की जा रही है, ऑन पैसिव का बिजनेस बिल्ड किया जा रहा है, ये भी आपकी एक डिजिटल प्रॉपर्टी ही है, एक डिजिटल लेगेसी है। बहुत सारी कंपनियों ने सिर्फ लिया है, सारी कंपनियां लेने के पर्पज़ से ही दुनिया में आई हैं, लेकिन ऑन पैसिव यहाँ पर देने के पर्पज़ से आई है। यहाँ पर यूज़र का यूज़ नहीं किया जाएगा, बल्कि यूज़र को यहाँ पर एक ब्रांड बनाया जाएगा, उसको उसकी वैल्यू यहाँ पर बताई जाएगी। इसके बाद लास्ट में जो है मनमोहन सर को भी जो है यहाँ पे बुलाया गया था और वो भी एक स्पेशल गेस्ट के रूप में थे। उन्होंने भी अपनी बहुत अच्छी शेयरिंग दी और कंपनी के बारे में उन्होंने कहा कि कंपनी के बारे में कभी भी आप जो है नेगेटिव नहीं सोचना है, कंपनी के प्रति जो है नेगेटिव कभी भी नहीं होना है। कंपनी के मिशन एंड विज़न के लिए हमेशा सल्यूट है, जो कंपनी का विज़न लेकर के चल रहे हैं हमारे एस सर एंड हमारे उनकी जो ड्रीम टीम है। हमने बहुत कुछ खोया है, कोई बात नहीं, लेकिन आप मिलने का समय आ गया है। जी हाँ, अब आप लोगों को बहुत कुछ यहाँ पर मिलने का समय आ रहा है। हम सभी लोग एस सर के साथ यहाँ पर कंधे से कंधा मिला करके खड़े हुए हैं और उनकी एक ग्रैंड डॉटर थी, उन्होंने अपनी ग्रैंड डॉटर को भी जो है यहाँ पर हम सभी लोगों के सामने इंट्रोड्यूस कराया, जिससे कि वह भी जो है एक अपना कॉन्फिडेंस बिल्ड कर पाए। तो ये थे हमारे मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जो कल के प्राइम डिस्कशन से जो है निकल के आए और आपके लिए बताना बेहद ज़्यादा ज़रूरी था। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर एक और नई इन्फॉर्मेशन के साथ। Thank you so much, have a nice day. We are so in it to win it. जीत हमेशा उसी की होगी जिसकी तैयारी अच्छी होगी।